बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में मैंने Pant Trouser की बहुत ही आसान कटिंग शेयर की थी। आज Pant Trouser की बहुत ही आसान stitching शेयर कर रही हूँ और साथ ही हम पाइंचे पर थोड़ी सी डिज़ाइनिंग भी करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ये देखिए, हमने आसन की सिलाई लगानी है, फ्रंट पल्ले की भी और बैक पल्ले की भी, दोनों साइड पर हम पहले सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए सिलाई स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। फिर भी अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। और सिलाई करते वक्त आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है, जहाँ से आपने सिलाई स्टार्ट करनी है वहाँ से भी और जहाँ पे सिलाई आपने एंड करनी है, दोनों जगह से आपने सिलाई को पक्का ज़रूर करना है। तो ये देखिए, फ्रंट पल्ले पर आसन की सिलाई मैंने लगा ली है। अब बैक पल्ले पर भी इसी तरीके से आसन की सिलाई लगाऊंगी। सिलाई लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, फ्रंट और बैक पल्ले पर मैंने आसन की सिलाई लगा ली है। अब इस कपड़े को हम खोल देंगे इस तरीके से। बैक पल्ला हम नीचे की तरफ रखेंगे और फ्रंट पल्ला इसके ऊपर रखेंगे। और सबसे पहले हम दरमियान में जो सिलाई होती है फिटिंग की, हम वो लगाएंगे, ठीक है। साइड से हम पहले सिलाई नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें यहाँ पे पाइंचे पर डिज़ाइनिंग करनी है। तो सबसे पहले ये देखिए, आसन से आसन मिलाते हुए हम पहले दरमियान से फिटिंग की सिलाई लगाएंगे दोनों तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पहले सिलाई लगाती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से हमने सिलाई स्टार्ट करनी है। ये फिटिंग की सिलाई लगा रही हूँ। नॉर्मल जब हम ट्राउज़र बनाते हैं तो हम फिटिंग की सिलाई बाद में लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिटिंग की सिलाई पहले ही लगा रहे हैं। अब यहाँ पर ये देखें, इस तरीके से बिल्कुल दरमियान में मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे और दूसरे पाइंचे की तरफ हम सिलाई को घुमा लेंगे और दूसरी साइड पर भी बिल्कुल इसी तरीके से हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे सिलाई लगाती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। ये ट्राउज़र कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब नीचे से हमें जितना भी पाइंचा फोल्ड करना है, दो इंच का हमने पाइंचा फोल्ड करना है क्योंकि कटिंग में हमने दो इंच का ही मार्जिन रखा था। तो यहाँ पे देखें, इस तरीके से हम पहले दो इंच पर निशान लगाएंगे और इन निशानों को स्केल की मदद से सीधा करके एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से हम पाइंचा फोल्ड करेंगे, ठीक है। तो दोनों पाइंचों पर इसी तरीके से निशान लगाती हूँ। तो ये देखिए, दोनों पाइंचों पर मैंने दो दो इंच पर निशान लगा लिए हैं पाइंचे के। ये देखिए, इस तरीके से हमने पाइंचा फोल्ड करना है। अब हमें यहाँ पे फैब्रिक ट्रायंगल्स बना के लगाने हैं, डिज़ाइनिंग करनी है पाइंचे पर। तो ये देखिए, दो इंच वाले निशान पर इंची टेप को रखते हुए यहाँ पर हम पाँच इंच पर लंबाई में एक निशान लगाएंगे दोनों पाइंचों पर इसी तरीके से, ठीक है। यहाँ से हमें यहाँ तक ही कट जो है वो खुला रखना है क्योंकि यहाँ पे हमें फैब्रिक ट्रायंगल बना के लगाने हैं। ऊपर से हम सिलाई स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक ला के सिलाई को पक्का कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, फैब्रिक ट्रायंगल बनाने के लिए मैंने दो इंच लंबा और दो इंच चौड़ा चौकोर कपड़े का पीस कट किया है। ट्राउज़र के साथ का ये कपड़ा है और इसका मैं यहाँ पे फैब्रिक ट्रायंगल बनाऊंगी। ये देखें, इस तरीके से।
और इन पर पहले मैं सिलाई लगा के इन्हें रेडी कर लूँगी। इस तरीके से पाइंचे में जब हम इन्हें लगाएंगे तो बहुत ही आसानी के साथ ये लग जाएंगे। न्यू सिलाई सीखने वालों के लिए ये बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। तो यूँ इस तरीके से हम पहले सिलाई लगा लेंगे इन सभी ट्रायंगल्स पर। तो ये देखिए इस तरीके से ये एक लेस सी बन गई है। अब एक्स्ट्रा धागे की हम कटिंग करके इन सभी ट्रायंगल्स को अलग-अलग कर लेंगे, ठीक है। और एक्स्ट्रा कपड़े की हम कटिंग कर देंगे। ये देखें जो नीचे की तरफ ज़्यादा एक्स्ट्रा है कपड़ा, इस तरीके से। तो ये सभी ट्रायंगल्स रेडी हो गए हैं। अब ये देखें इस तरीके से पहले हम पाइंचा फोल्ड कर लेंगे। ये फोल्डिंग का मार्जिन फोल्ड करते हुए हाफ इंच से कम अंदर की तरफ हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम पाइंचे की सिलाई लगाएंगे। तो दोनों पाइंचे इसी तरीके से मैं रेडी करूँगी। तो यहाँ पे दोनों पाइंचों पर मैंने सिलाई लगा ली है। अब आपने क्या करना है, ये देखें ऊपर से अब हम साइड की सिलाई लगाएंगे, ठीक है। हाफ इंच अंदर की तरफ कपड़ा दबाते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे और ये सिलाई हमने वहाँ तक ही लगानी है जहाँ तक हमने पाँच इंच पर निशान लगाया है, ठीक है, जहाँ पे हमने फैब्रिक ट्रायंगल लगाने हैं, डिज़ाइनिंग करनी है। तो ये देखें हाफ इंच कपड़ा अंदर की तरफ रखते हुए यहाँ पे मैं सिलाई लगा रही हूँ। दोनों साइड पर हम इसी तरीके से सिलाई लगाएंगे और सिलाई को आपने वहाँ पर यहाँ पे ला के पक्का कर देना है, ठीक है। तो देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। अब हम इस तरीके से पाइंचे को खोलेंगे और ये हाफ इंच तक ये देखें यहाँ पर इस तरीके से हम लाइन लगा लेंगे चौक से, ठीक है। और इस पर हम फैब्रिक ट्रायंगल अंदर की तरफ रखेंगे, ये देखें अंदर की तरफ इस तरीके से रखेंगे और इस पर हम सिलाई लगाएंगे। साथ साथ हम रखेंगे इस तरीके से। इतना खूबसूरत ये डिज़ाइन बन के तैयार होगा। और अभी तक आप लोगों ने इस ट्राउज़र की कटिंग नहीं देखी है तो वीडियो के एंड पर Pant Trouser की कटिंग का लिंक मैं दे दूंगी, आप लोग जाके देख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक ट्रायंगल में रखती जा रही हूँ और हाफ इंच पर जो हमने लाइन ड्रॉ की थी उस लाइन के ऊपर रखते हुए इस पर मैं सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए सभी ट्रायंगल्स इस तरीके से मैंने लगा लिए हैं। अब इस पाइंचे को इस तरीके से रखेंगे, इसे हम पलटा देंगे और फैब्रिक ट्रायंगल पर जो हमने सिलाई लगाई थी उस सिलाई को दबाते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। सिलाई को हम पहले पक्का करेंगे और यहाँ से सिलाई को ला के हम सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे ट्राउज़र की जो सिलाई है वो कंप्लीट हो गई है। अब मैं नेफा बनाती हूँ। ये देखें सबसे पहले इस तरीके से दरमियान से फ्रंट साइड पर थोड़ा सा कपड़ा जो फोल्डिंग का है उसे मैं फोल्ड करूँगी और यहाँ पर तकरीबन एक इंच की सीधी सिलाई लगाऊंगी, ठीक है। आज दूसरे तरीके से नेफ़ा बनाने का तरीका बता रही हूँ। नेफ़े बनाने के कई तरीके मैं पहले बता चुकी हूँ, वीडियोज़ आपको चैनल पे मिल जाएंगी, आप लोग जाके देख सकते हैं। ये देखिए अब इस तरीके से हम घुमाएंगे, हाफ इंच दरमियान से छोड़ेंगे, इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करेंगे और पूरी नेफ़े की गोलाई में हम इसी तरीके से कपड़ा फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए बहुत ही आसानी के साथ ये कपड़ा फोल्ड हो जाएगा, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। जो हमने फ्रंट और बैक पल्ले में दो इंच का फ़र्क रखा था, ठीक है, ये देखें अब यहाँ पे इस तरीके से नेफ़ा बन गया है। यहाँ से हम इलास्टिक डालेंगे। इलास्टिक डालने के बाद ये जो कपड़ा यहाँ से खुला है इस पर हम सिलाई लगा के इस कपड़े को बंद कर देंगे। ये देखिए इलास्टिक मैंने लगा लिया है। अब यहाँ पे इस कपड़े को भी सिलाई लगा के हम बंद कर देंगे और सिलाई को पक्का कर देंगे। अब इलास्टिक को हम बिल्कुल बराबर करेंगे। ये देखिए कपड़े को हम बिल्कुल बराबर कर लेंगे कि चुनट्स जो हैं पूरी गोलाई में बराबर हों, कहीं से कम ज़्यादा ना हो। और उसके बाद आपने इस तरीके से इलास्टिक को खींचते हुए पूरी गोलाई में आपने सिलाई लगानी है और जहाँ पे आपने सिलाई स्टार्ट की थी वहाँ पे लाके सिलाई को एंड करेंगे और सिलाई को पक्का कर देंगे तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ इलास्टिक लग जाएगा। तो ये देखिए ट्राउज़र कुछ इस तरीके से दिखेगा, ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिखेगा। इस डिज़ाइन को हमने, ये जो हमने लगाए हैं फैब्रिक ट्रायंगल, इसे हम फ्रंट साइड पर दबाव देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम एक एक मोती लगा देंगे जिससे ट्रायंगल्स जो हैं वो मुड़ेंगे भी नहीं और डिज़ाइन भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने आयरन कर लिया है ट्राउज़र पर। अब यहाँ पे हम मोती लगाएंगे, ठीक है। मेरे पास ये गोल्डन कलर के मोती हैं, ये मैं लगाऊंगी। एक एक मोती एक एक ट्रायंगल पर दरमियान में लगा दूंगी। इस तरीके के मोती हैं, ये देखें इस तरीके से। देखिए कितना खूबसूरत ये डिज़ाइन बन रहा है। सादे से ड्रेस को आप इसी तरीके से घर में डिज़ाइनिंग करके अपने ड्रेस को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और स्टाइलिश बना सकते हैं। तो अब मैं मोती लगाती हूँ, मोती लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सुई में डबल धागा डाल लिया है। अब इस तरीके से देखिए बिल्कुल दरमियान में ये मैं मोती लगा रही हूँ। पीछे से ही सुई को हम गुजार के अगले ट्रायंगल में गुजारेंगे सुई को और दूसरा भी मोती हम इसी तरीके से लगाएंगे। तो सभी मोती मैं यहाँ पे लगाती हूँ। सभी मोती लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये डिज़ाइन कितना खूबसूरत लग रहा है। फिर भी अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। सभी मोती लगाने के बाद पीछे से आपने धागे को अच्छी तरीके से पक्का कर देना है ताकि ये मोती बिल्कुल भी निकले ना और एक्स्ट्रा धागे की हम कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे कितना खूबसूरत ये पाइचा बन के तैयार हो गया है। तो कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद इसी तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।